Friend Job Search channel में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सेंट्रल गवर्नमेंट इंटरप्राइजेज कंपनी, जिसमें आपकी बुरहानपुर मध्य प्रदेश में स्थित है। इसमें आपकी आउटसोर्सेज रिक्रूटमेंट आपकी आउट की गई है, जिसकी लास्ट डेट 25 तारीख रहने वाली है। तीन दिन आपके बचे हैं, जिसमें वैकेंसीज के लिए आप जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है उसमें अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें टेंथ बेस से लेके बीएससी, एमटेक, बीटेक सभी कैंडिडेट के लिए वैकेंसीज आपकी रहने वाली हैं। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं, ईमेल पे आपको ओनली जो भी फॉर्म वगैरह पीडीएफ बनाकर आपको सेंड करना होगा। बाकी की जो भी एप्लीकेशन फॉर्म की जो भी जानकारी है कंप्लीट इसमें लेने वाले हैं। स्क्रीन पे आप ये नोटिस देख सकते हैं, NIPA limited government of enterprises company है, जो कि बुरहानपुर मध्य प्रदेश में स्थित है, जो कि एक कागज़ मिल है जिसमें कागज़ कंप्लीट बनते हैं और जो कि इंटरप्राइजेज मतलब undertaking of government of India की ये कंपनी है, जो कि जिसमें आपकी कॉन्ट्रैक्ट बेस की आपकी वैकेंसी मतलब आउटसोर्सेज की वैकेंसीज आपकी आउट की गई हैं, जिसमें आपके कंप्लीट वैकेंसीज का नोटिस आप चेक कर सकते हैं। आप ये नोटिस कंप्लीट हमारी वेबसाइट या हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर भी आप पर्सनल मैसेज करके मंगा सकते हैं। बाकी इसमें आप कंप्लीट वैकेंसीज चेक कर सकते हैं। पहली वैकेंसीज है प्लांट सुपरिटेंडेंट की, जिसमें आपका काउंसलेटेड पेमेंट जिसमें एक लाख पच्चीस हज़ार रहेगा। B tech B S C technology से किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस आपका 12 साल या 20 साल आप कंप्लीट होना चाहिए। 50 साल वाले 50 और 55 कैंडिडेट वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। एक वैकेंसी इसमें आपकी रहने वाली है। पेपर मैकेनिक डिपार्टमेंट की वैकेंसी है, जिसमें टेक्निकल असिस्टेंट बाइंडर ऑपरेटर की आपकी टेंथ पास के साथ बाइंडर ऑपरेटर का ज्ञान है तो इकतीस हज़ार नौ सौ चौबीस रुपये पर मंथ आपको पेमेंट मिलेगी। साथ में ही आपको अदर अलाउंसेज या जो भी फैसिलिटी होगी सेंट्रल गवर्नमेंट की वो कंप्लीट आपको इसमें मिलने वाली है, जिसमें दस साल का एक्सपीरियंस आपसे मांगा गया, चालीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं। छः पोस्ट आपकी टोटल आउट की गई हैं। इसी प्रकार से बाइंडर असिस्टेंट की है, उसके बाद में कैलेंडर ऑपरेटर की है, कैलेंडर असिस्टेंट की है, वेट एंड ऑपरेटर की है, उसके बाद में प्लांट सुपरिटेंडेंट की वैकेंसीज है, जिसमें B B tech B S C paper technology से आपका मांगा गया है, जो कि कैंडिडेट आठ साल का एक्सपीरियंस और पैंतीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं। एक पोस्ट है इसमें आपकी अलग अलग पोस्ट आपकी देख सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट आपकी वैकेंसीज है शिफ्ट इंचार्ज की पेपर मैकेनिक की, आपका पेमेंट रहेगा, जिसमें बीएससी पेपर टेक्नोलॉजी से आपने किया है तो आपका इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही कम कैंडिडेट ऐसे होंगे जो कि इस ट्रेड से आपने यदि आपने किया बीएससी तो आपके लिए बहुत ही अच्छा चांस है। चार साल आपका एक्सपीरियंस मांगा गया है, चार पोस्ट आपकी कंप्लीट रहने वाली है। पेपर जिसके बाद में junior shift incharge paper machine के जो है उसकी वैकेंसीज में भी सेम बीएससी मांगा गया है और आपका अट्ठाईस साल तक अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर वाले भी कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं और चार साल का इस, चार पोस्ट टोटल इसमें रहने वाली है। असिस्टेंट मैकेनिक इंजीनियर की आपकी पोस्ट है, बी बी टेक आपका मांगा गया है, अड़तीस हज़ार टोटल पेमेंट रहेगा, बाकी अदर अलाउंसेज रहेंगे। पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, इकतीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं, तीन पोस्ट हैं। उसके बाद में जूनियर मैकेनिकल मैकेनिकल की पोस्ट है, उसके बाद में इलेक्ट्रिकल एंड आपके इलेक्ट्रिकल इंजीनियर की जूनियर की, उसके बाद में सिविल इंजीनियर की, सिविल इंजीनियर की आपके जूनियर की पोस्ट है, उसके बाद में असिस्टेंट इंस्ट्रूमेंट इंजीनियर की, उसके बाद में जूनियर इंस्ट्रूमेंट इंजीनियर की, सुप्रिटेंडेंट इंस्ट्रूमेंटेशन की आपकी पोस्ट है। उसके बाद में टोटल इस प्रकार से आप देख सकते हैं आईटीआई वाले कैंडिडेट भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जो भी आईटीआई इंस्ट्रूमेंट से आपने अप्लाई किया है तो 20 साल तक आपके जो भी कैंडिडेट एक्सपीरियंस रख सकते हैं और 45 ईयर आपकी एज आपके टोटल है, तीन साल का एक्सपीरियंस है तो उसका आपका छत्तीस आपका हज़ार पेमेंट इसमें मिलेगा। इसमें उसके बाद में commercial, financial, marketing, HR department की वैकेंसीज है, असिस्टेंट कॉमर्शियल एग्जीक्यूटिव की वैकेंसीज है, जिसमें एमबीए वगैरह आपके मांगा गया एमकॉम वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, बीएससी वाले भी, जिसमें पंद्रह साल का एक्सपीरियंस मांगा गया, चालीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं, एक पोस्ट है। जूनियर कॉमर्शियल एग्जीक्यूटिव की वैकेंसीज है, जिसमें चार साल, तीस साल आपका एक्सपीरियंस टोटल एज रखी गई है, जो कि आप बीएससी या बीकॉम वाले अप्लाई कर सकते हैं। सीनियर फाइनेंस सुपरिटेंडेंट के लिए एम बी ए आपका कॉमर्स होना चाहिए और या बीएससी इकोनॉमिक्स से आपका होना चाहिए, एम बी चाहिए तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। टोटल आपकी एक पोस्ट रहने वाली है। इसके बाद में फाइनेंस एजुकेटिव की वैकेंसी एम बी ए किया होना चाहिए। सीनियर मार्केटिंग या सुपरिटेंडेंट के लिए आपकी आपकी एक पोस्ट है, जिसमें आपका एम बी ए किया होना चाहिए। जूनियर मार्केटिंग एजुकेटिव के लिए एम बी ए आपका होना चाहिए। जूनियर आपका असिस्टेंट जो एच आर ऑफिसर है उसके लिए M S W M B A complete होना चाहिए। उसके बाद में सीनियर I T office के लिए आपका बी बी टेक या B S C C S से आपका होना चाहिए। जूनियर I T के लिए आपकी I T या बी एस सी सी एस होना चाहिए। अब आपकी आती हैं स्टोर एंड सिक्योरिटी डिपार्टमेंट की वैकेंसीज, इसके लिए आपका लगभग कैंडिडेट अवेलेबल मिल जाएंगे, जिसमें आपकी पहली वैकेंसीज है सीनियर स्टोर के लिए एमबीए आपका मांगा गया है, जिसमें आठ साल का एक्सपीरियंस, चालीस साल तक आप जो भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जूनियर स्टोर के लिए एमबीए या बीए, बीएससी या बीकॉम आपका है तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर वाले कैंडिडेट भी इसमें अप्लाई कर पाएंगे, एमबीए यदि आपने किया है तो। उसके बाद में चीफ सिक्योरिटी अफसर के लिए इसमें आपके पंद्रह साल का सर्विस आपका होना चाहिए, मिनिमम कहीं भी एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए। चौहत्तर हज़ार पेमेंट मिलेगी, या ऑफिसर भी एयरपोर्ट से है या पैरामिलिट्री से है तो उसके लिए बहुत अच्छा मौका है। डिप्टी चीफ सिक्योरिटी अफसर के लिए आपका रिटायर्ड जूनियर काउंसलेटेड अफसर आप कहीं से भी पैरामिलिट्री फोर्सेज से होना चाहिए, दस साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। सबसे अच्छी पोस्ट है टेंथ पास के लिए technical attendant, paper mechanic, finishing house class, E T D L plant, इनसे संबंधित आपका पेमेंट रहेगा तेरह हज़ार तीन सौ सैंतीस रुपये पर मंथ और अदर अलाउंसेज आपके रहेंगे, जिसमें टेंथ पास ओनली मांगा गया है, जिसमें फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं या आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस भी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, पैंतीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं। टोटल पोस्ट आपकी चालीस इसमें रहने वाली है। टेंथ पास की ओनली आप पास हैं तो सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। चालीस साल तक आप ये कैंडिडेट ये जिसकी भी एज है वो भी अप्लाई कर सकता है। उसके बाद में आपका technical attendant lift operate driver की पोस्ट है, जिसमें तेरह हज़ार सात सौ तीन सौ सैंतीस प्लस आपका जो भी अदर जो भी फैसिलिटी वो आपके सेंट्रल गवर्नमेंट के मिलेंगे, जिसमें टेंथ पास आपसे मांगा गया है और एक्सपीरियंस यदि पाँच साल का है तो वो।
कैंडिडेट आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपकी छः पोस्ट इसमें रहने वाली हैं। तो जो भी कैंडिडेट है टेंथ पास के लिए आपकी चालीस पोस्ट हैं, बाकी की आपके बहुत ही कम कैंडिडेट इसमें मिलने वाले हैं। यदि कैंडिडेट एलिजिबल हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपके पन, आपकी पच्चीस तारीख लास्ट डेट रहने वाली है और इसमें आपका ईमेल आईडी दिए गए। इस ईमेल आईडी पर कंप्लीट आपको जितना भी आप फॉर्म है वो कंप्लीट भरकर भेजना होगा। इसमें आप देख सकते हैं नीचे अप्लाई करने के लिए ये ईमेल आईडी आपको दी गई है। इस ईमेल आईडी पर आपको जो भी डॉक्यूमेंट है कंप्लीट आपकी सिंगल पीडीएफ बनाकर आपको कंप्लीट भेजना होगा। इसमें बहुत ही कम कैंडिडेट ने फॉर्म फिलअप किया है। इसमें पाँच सौ रुपये की फ़ीस रहने वाली है, जो कि ओबीसी और अदर कैंडिडेट के लिए रहेगी। बाकी की एस सी के लिए कोई भी फ़ी आपकी नहीं रहेगी। इस एड्रेस पे आपको कंप्लीट पैसा भेजना होगा, ऑनलाइन भेजकर उसकी जो रिसिप्ट है वो साथ में आपको लगानी होगी। कॉल लेटर वगैरह एस एम के या जो भी ईमेल आईडी के थ्रू आपको बताया जाएगा, जब भी एग्जाम वगैरह जो भी होगी 25 अप्रैल तक इसको आप भेज सकते हैं। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं इसका एप्लीकेशन फॉर्म आप जो भी डॉक्यूमेंट है वो सेल्फ अटेस्टेड करके कंप्लीट जो भी आपका एप्लीकेशन फॉर्म भर के उसको स्कैन करके सिंगल पीडीएफ बनाकर आपको इस ईमेल आईडी पर भेजना होगा, जो कि ईमेल आईडी मैंने आपको बताई है। इस ईमेल आईडी पर आपको कंप्लीट इस आईडी पर भेजना होगा 25 तारीख से पहले पहले। और जो भी कम कैंडिडेट अवेलेबल है इसमें बहुत ही कम कैंडिडेट एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं। ये एप्लीकेशन फॉर्म है इसका, देख सकते हैं निपा लिमिटेड MP में आपका ये निपा नगर है आपका स्थित है, वहाँ पे आपकी वैकेंसीज है। यहाँ पे फोटो लगानी है, इसको सेल्फ अटेस्टेड वगैरह कुछ नहीं करना है, या पोस्ट का नाम लिखना है, सीरियल नंबर, इसके बाद में आपका खुद का नेम लिखना है, मिडल नेम, आपका last name, birth date of birth लिखनी है, हस्बैंड नेम या आपका जो भी फादर्स नेम है तो वो लिखना है। वुमेन के लिए हस्बैंड नेम या आपको यदि आप शादी हो चुका तो वो लिखना है। Telephone number, mobile number, email ID आपको यहाँ लिखनी है। Permanent address, male and female, जो मटेरियल जो भी स्टेटस है वो आपको लिखना है। उसके बाद में nationality, religion, home town, state आपको लिखना है। ये आपका कंप्लीट जो भी है इसमें आपका यदि यदि आपने वो किया पासपोर्ट यदि आपका है तो वो कंप्लीट यहाँ पे लिखना है। पासपोर्ट नहीं है तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे एग्जामिनेशन जो पास किया है, यूनिट का कौन सा आपका ग्रेजुएशन या ग्रेड है, कौन से मार्क्स हैं और कौन सा सब्जेक्ट है वो आपको लिखने हैं। एक्सपीरियंस यदि कहीं से है तो वो आपको कंप्लीट यहाँ पे लिखना है। आप कब तक आपका एक्सपीरियंस रहा है। और टेंथ पास की जैसे चालीस पोस्ट है उसके लिए कोई भी एक्सपीरियंस वगैरह नहीं मांगा गया है, तो आप सभी कैंडिडेट उसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कंप्लीट अदर कोई आपकी कुछ लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। लैंग्वेज कौन सी कौन सी आपको आती है, रीड राइट और आपको पढ़ना आती है वो सभी आपको टिक कर देंगे और लिख देंगे इस पर। अदर कोई ऑर्गेनाइजेशन वगैरह आप कंप्लीट ट्रेनिंग वगैरह कुछ किया हुआ है तो यहाँ पे लिख सकते हैं। बाकी के कहीं मेंबरशिप वगैरह है तो वो भी आपकी लिख सकते हैं। हॉबीज़ वगैरह यहाँ पे लिखनी है। उसके बाद में अदर कोई इन्फॉर्मेशन आपको लिखनी है और ई टी सी अदर कुछ आपका अचीवमेंट वगैरह आपने प्राप्त किया तो आप लिख सकते हैं। फैमिली डिटेल्स में आपका कंप्लीट यहाँ पे डिपेंडेंट का नाम लिखना है। यदि फादर है तो फादर का नाम या मदर है तो डिपेंडेंट मदर का नाम आपको यहाँ पे लिखना है। अदर कोई निपा में कंपनी के काम डिपेंडेंट के काम में करता है तो उसके लिए नेम आपको लिखना है। उसके बाद में आपका यहाँ पे वैलिड आपका जो भी।
कंप्लीट कुछ जॉब वगैरह छोड़ी है और किस प्रकार से छोड़ी है तो वो यहाँ पे यहाँ पे एड्रेस वगैरह लिखना है। यहाँ पे एड्रेस वगैरह कंप्लीट आपको लिखना है। जो भी आपका यदि कोई कॉन्टैक्ट वाले जो भी हैं, कहीं भी ऑफ़िस में या रेजिडेंट्स में जिनका भी आप जानते हैं, उनको यहाँ पे लिखना है। जो भी मतलब आप जो जिनको जानते हैं, यहाँ पे डेट आ जाएगी, यहाँ सिग्नेचर आ जाएँगे। ये कंप्लीट आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, इतना सा जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं, ये एप्लीकेशन फॉर्म हमारे टेलीग्राम ग्रुप तो आपको मिल जाएगा। वहाँ से देख के आप डाउनलोड करके भेज सकते हैं। इससे संबंधित अदर कोई क्यूरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जय हिंद दोस्तों।